नमस्कार, स्वागत है आपका nation one में। मैं हूँ राजीव रावत और आज हमारे मेहमान हैं MATBAR SINGH KANDARI जी। कंडारी जी, आपका बहुत स्वागत है nation one में।
धन्यवाद,
आपको congress में वर्तमान चुनाव में चुनाव प्रचार समिति के अध्यक्ष की जिम्मेदारी मिली है, आपको बधाई और बड़ी जिम्मेदारी आपके कंधे पे।
शुक्रिया। ऐसा सुना तो है मैंने, अभी तो मुझे आ, सही पता नहीं लगा। मैं तो पार्टी का सिपाही हूँ और पार्टी को मजबूत करना मेरा कर्तव्य बनता है। पार्टी को जिताने, पार्टी के प्रत्याशी को जिताने में हम प्रयास करेंगे। जगह-जगह बैठकें होंगी और प्रत्येक मतदाता से हम संपर्क करेंगे। उनसे हम ये चाहेंगे कि भाई congress ही ऐसी पार्टी है जो देश का विकास कर सकती है और congress ने ही देश का विकास किया है। रहा अन्य पार्टियाँ, अन्य पार्टी बोलती तो ज़रूर हैं, उनकी केवल कथनी है और करते कुछ नहीं है। तो मेरा कहना है कि जनता को गुमराह नहीं करना चाहिए। अच्छे दिन कब आएँगे, दो करोड़ लोगों को रोज़गार कब मिलेगा, किसानों की आय दुगुनी कब होगी, मेक इन इंडिया का नारा कब साकार होगा। और पाकिस्तान जो हमला बोल रहा है, देखा देखा है हमने, तो वो छत्तीस इंच सीना भी काम नहीं आया। फिर साथ ही में कहने एक सर जाएगा तो दस सर हम लाएँगे, वैसा भी नहीं होगा। अर्थात इस समय पाकिस्तान ने हमारे वीर सैनिकों को अमर शहीद किया है। बड़ा दुखद बात है, ऐसा नहीं होना चाहिए था। जबकि भारत जो है शांतिपूर्ण राष्ट्र है और शांति हम चाहते हैं, मगर पाकिस्तान जो है अनावश्यक हस्तक्षेप करता है, हमारे सीमा में प्रवेश करता है, हमको परेशान करता है। ऐसा नहीं करना चाहिए था। तो मैं ये चाहता हूँ कि हमारे संबंध नेपाल से भी ठीक होने चाहिए, चाइना से भी ठीक होने चाहिए और पाकिस्तान से भी ठीक होने चाहिए। ऐसी विदेश नीति हमारी होनी चाहिए, इससे राष्ट्र को लाभ मिलेगा। अर्थात देश की विदेश नीति अच्छी होनी चाहिए, अर्थनीति भी अच्छी होनी चाहिए, ताकि हमारा राष्ट्र आगे बढ़ सके।
मोटे तौर पर जब राज्य बनने से पहले पर्यटन विकास मंत्रालय आपने थामा, उसके बाद नेता प्रतिपक्ष आप रहे, सरकारों में मंत्री रहे, कहीं आपके सारे अनुभव को देखते हुए अब आपके पास ये जो बहुत महत्वपूर्ण चुनाव है, खासतौर पर 2019 के लिए इसे सेमीफाइनल माना जा सकता है उत्तराखंड में, और आपके कंधे पर एक महत्वपूर्ण जिम्मेदारी मिल गई है, दी गई है। क्या आपका अब रोल होने वाला है? पूरे स्टेट में जाएँगे?
मैं पार्टी का सिपाही हूँ और पार्टी जो काम मुझे सौंपेगी उसको मैं तन मन धन से पूरा करूँगा। अर्थात पार्टी को मजबूत करना, पार्टी के प्रत्याशियों को जिताना मेरा कर्तव्य बनता है। मैंने तो कहा कि मैं जो सोचता हूँ वो करता हूँ, जो मुझे सौंपा जाता है उसको मैं साकार करता हूँ। अर्थात इस प्रकार से हम कदम को पीछे न हटा करके आगे बढ़ाने के लिए प्रयास करते हैं। ये मेरा संकल्प रहता है।
अब क्योंकि प्रचार समिति के आप अध्यक्ष हैं और जो प्रचार का एजेंडा है, खासतौर पर आपके मुखारबिंदों से जो निकलेगा, चाहे वो स्टूडियो से निकले, चाहे वो नगर निकायों में आप पहुंचेंगे वहाँ की जनसभाओं से निकलेगा, कहीं खास तौर पर पूरी पार्टी के लिए या आपके जो उम्मीदवार हैं या प्रवक्ता हों उनके लिए एक एजेंडा होगा कि भाई ये हमारा एजेंडा है। तो मोटे तौर पर इस समय BJP के खिलाफ राष्ट्रीय स्तर पर या राज्य के मुद्दे हों, क्या एजेंडा रहेगा?
एजेंडा ये है कि स्मार्ट सिटी की एक लॉलीपॉप दिया गया था। भारतवर्ष में हमने किसी भी शहर को स्मार्ट सिटी आज तक नहीं देखा है।
देहरादून तो स्मार्ट सिटी बन गई।
देहरादून को स्मार्ट सिटी बनाना था, कहाँ है देहरादून? अर्थात नहीं हुआ। मैंने कहा ये नारा जो है बिल्कुल केवल शाब्दिक था, धरातल में नहीं बना। उसके बाद बोला कि हम स्वच्छ भारत बनाएंगे, अर्थात शहर को भी स्वच्छ रखना चाहिए था, वो स्वच्छ भी नहीं हुआ। और हुआ क्या कि जो हमारे भाई बहनों ने अपने दुकानें मकानें बनाई थी, हम स्वीकार करते हैं कि उन्होंने सरकारी ज़मीन पर कब्जा किया और अपने बाउंड्री बना दी, मगर उनको समय दिया जाना चाहिए था। जिस प्रकार से उनको तोड़ा गया है, उनको बेदखल कर दिया गया, उनको बेरोज़गार किया गया, अच्छा काम नहीं हुआ। तो मेरा कहना कि दो करोड़ लोगों को हम रोज़गार देंगे, कहाँ दिया? अर्थात सरकार ने जो बोला वो किया नहीं है, वो कहीं धरातल में दिखाई नहीं देता है।
नहीं, क्यों आपको ऑल वेदर रोड नहीं दिख रही है?
ऑल वेदर रोड्स देखिए, वो तो हमारा ऋषिकेश से लेकर के और श्रीनगर, रुद्रप्रयाग तक हमारा रास्ता है।
जी।
जिस सड़क को पहले, ठीक पहले एक वर्ष पहले बिल्कुल चमकती हुई सड़क बनाई गई थी, उसी को उखाड़ा जा रहा है और फिर उसी को ही पक्का किया जा रहा है। अर्थात पैसे का दुरुपयोग हो रहा है। मैं ये कहना चाहता हूँ, ये ऑल वेदर रोड्स हमारे लिए फ़ायदेमंद नहीं है। और अब रेलवे लाइन जाएगी तो जो ऑल वेदर्स रोड बन रही है ना, वो जगह जगह में उस रेलवे लाइन से भी क्षतिग्रस्त हुई, अर्थात पैसे का दुरुपयोग हो रहा है। मैं ये कहना चाहता हूँ कि ऑल वेदर रोड्स के बजाय गढ़वाल और कुमाऊं मंडल के लोगों को रोज़गार देने के लिए कुटीर उद्योग और लघु उद्योग लगाए जाते, हर हाथ को काम दिया जाता तो हमको रोज़गार मिलता और एक अस्थायी रोज़गार मिल
जब ऑल वेदर रोड की आप बात कर रहे हैं, आप इतने समय तक BJP के अग्रणी नेता रहे, इनको आपने बताया नहीं कि चार धाम का रास्ता कहाँ से कहाँ होता है? क्योंकि जो चार धाम का एक्चुअल मार्ग है वो चार धाम को ऑल वेदर रोड बनाने में वो तो बन ही नहीं रहा है। जो यमुनोत्री पहले धाम के लिए मार्ग हो सकता है, जो आसान तीन मार्ग हैं, चाहे विकास नगर से हैं, चाहे मसूरी होते हुए, धनोल्टी होते, इसका लोग प्रयोग करते हैं, वो नहीं बन रहा है।
अर्थात जो योजना बनी है उनको गढ़वाल की भौगोलिक परिस्थिति का ज्ञान नहीं है और भगवान भरोसे ये सब काम हो रहा है, बगैर प्लानिंग के हो रहे हैं। प्लानिंग नहीं है ना। स्थानीय लोग, कितना अच्छा होता है कि यहाँ का एक मंत्री होता है ना, सक्षम मंत्री होता है। कपड़ा मंत्री बनाया, कपड़ा मंत्री का क्या काम है हमारे यहाँ? अरे यहाँ के ये वन मंत्री बनाते, अगर हमारे यहाँ का वन मंत्री होता उसकी जानकारी लेते, यहाँ के सांसद आजकल क्या काम कर रहे हैं, क्या वो वे जो हैं केवल तनख्वाह लेने के लिए और भत्ते लेने के लिए बैठे हुए हैं। उनको ये चाहिए था कि अच्छा सुझाव देते मोदी जी को, नहीं दिया है ना उन्होंने।
लेकिन आपने बताया नहीं कभी जब आप इतने साल रहे कि भाई जब गंगोत्री से चलते हैं तो प्र-, वाया प्रताप नगर होते हुए, घनसाली होते हुए रुद्रप्रयाग आदमी पहुंचता है, आज यात्री वहीं से जा रहा है और ये वहाँ रास्ता बना ही नहीं रहे, कौन सा चार धाम का रास्ता बना रहे हैं?
मैंने कहा ना, मेरे कहने का हम अगर बोलेंगे तो नहीं मानेंगे। वहाँ की राजलक्ष्मी शाह अगर बोलेगी तो अपने सांसद की तो बात माने। ये हमारे अन्य सांसद हैं, वो क्या कर रहे हैं, वो भी कुछ नहीं बोल रहे हैं, वो भी चुप बैठे हुए हैं। मैंने कहा कि यहाँ के जनप्रतिनिधियों पे भी जाप पड़ गया है और प्रधानमंत्री तो सोच रहे हैं कि मैं ही हूँ जो कुछ हूँ, जो कुछ करूँगा मैं करूँगा। तो इस प्रकार का ये जो अहंकार है, किसी को न पूछना, किसी को जानकारी न लेना और न देना और एक योजना थोपना, इस योजना से कोई फ़ायदा हमारे उत्तराखंड को नहीं मिल पाएगा, बल्कि नुकसान ही होगा। मैं तो कह रहा हूँ ना, जो सड़क बन रही है रेलवे लाइन भी वहीं से जा रही है और वो उस पैसे का दुरुपयोग होगा, फिर क्षतिग्रस्त होगी, फिर बनाएंगे, तो ऐसा बनाने से क्या फ़ायदा।
लेकिन प्रतिपक्ष के रूप में भी आपने उस उस सच को या झूठ को कैसे स्वीकार कर लिया जब उन्होंने नाम दिया all weather road? All weather road का पूरी दुनिया जानती है, उसका मतलब हुआ कि जो बारह हर हर मौसम में जिंदा रहने वाली रोड, और ये रोड तो पहले से ही जिंदा रहती थी, तो इसको अब अंग्रेजी में ऑल वेदर बोल दिया। तो क्या ये ऑल वेदर थी नहीं इससे पहले? इसमें इतने सारे डैम बने, यहाँ से लेकर बद्रीनाथ तक डैमों की बाढ़ है, उत्तरकाशी गंगोत्री तक डैम है, टिहरी में डैम है, जिसमें इतने हैवी टर्बाइंस गई हो, वो क्या बारहमासी रोड थी नहीं? अगर ये ऑल वेदर आज बोल रहे हो, आप भी स्वीकार कर रहे हो ऑल वेदर।
ये इस रोड को जब प्रधानमंत्री ने ये कहा था कि हम चार धाम के लिए ऑल वेदर रोड बनाएंगे, तो उस समय मैंने अपनी इच्छा व्यक्त की थी कि इस ऑल वेदर रोड के बजाय यहाँ पर कुटीर उद्योग और लघु उद्योग लगाए जाएं, हमारे भाई बहनों को रोज़गार मिलेगा, वे पलायन नहीं करेंगे, इस सड़क से हमको कोई फ़ायदा नहीं है, हमारी ज़मीन कट रही है, फिर भूस्खलन होगा, उस हर समय जो है वर्षा काल में ये सड़क टूटेगी और हमारे लिए अभिशाप रहेगी। अर्थात ये योजना हमारे लिए व्यावहारिक नहीं है।
ऐसा मान, मान सकते हैं अंदर खाने कि उत्तराखंड के लोगों से या उत्तराखंड के BJP के नेताओं से भी नहीं पूछा होगा जब इसका ड्राइंग डिजाइन बना।
मैं कहा नहीं कि कौन कौन पूछेगा, किसको पूछना, किसी को नहीं पूछा, यहाँ के सांसदों को नहीं पूछा गया। ये तो ये थोपी हुई है। मैं कह रहा हूँ कि चलिए, नितिन गडकरी जी जो हैं हमारे राष्ट्रीय राजमार्ग के मंत्री हैं, उन्होंने तो यहाँ तक कह दिया था कि हम ये जो क्या कहते हैं राष्ट्रीय राजमार्ग चौहत्तर है, उसमें जो भ्रष्टाचार में लिप्त थे हम अपने अधिकारियों पर कोई कार्रवाई नहीं करेंगे। अर्थात यहाँ का मंत्री होता तो बोलता कि नहीं नहीं गड़बड़ हुआ है। और दुनिया जानती है कि जो कृषि भूमि थी उसको कॉमर्शियल लैंड में परिवर्तित करके मुआवजा दिया गया, पैसे का दुरुपयोग हुआ। अर्थात उस उस घोटाले को भी रोकने के लिए केंद्र सरकार ने प्रयास किया है। आज वो थोड़ा बहुत कार्रवाई चल रही है। अब देखिए दोषी दंडित होते हैं कि नहीं होते वो तो समय बताएगा।
अब तो भूमि खरीदने के लिए भी छूट हो गई, जितना मर्जी खरीदो, जो मर्जी खरीदो।
देखिए कितना दुर्भाग्य है कि देहरादून और गढ़वाल शांतिप्रिय इलाका था, यहाँ पर कोई चोरी डकैती नहीं होती थी, यहाँ पर जान माल का कोई खतरा नहीं होता था। आए दिन यहाँ पर हत्याएं हो रही हैं, आए दिन यहाँ पर बलात्कार हो रहे हैं, आए दिन यहाँ पर चोरी डकैती का वातावरण दिखाई देना पड़ पड़ रहा है। तो इस देवभूमि में ऐसा शोभनीय नहीं है। नाना प्रकार के लोग जो हैं हमारे उत्तराखंड में घुसपैठ कर रहे हैं और उससे हमारा जो सामाजिक वातावरण हुआ वो बिगड़ रहा है। तो विचार करना चाहिए यहाँ की सरकार को भी और केंद्र सरकार को भी। हमारी कल्चर, हमारी संस्कृति, हमारी सभ्यता और हमारा ये क्या कहते हैं लोकाचार, हमारा लोक व्यवहार जो पहले था ममता में, समता में ऐसा वातावरण था, वो आज भी रहना चाहिए था और आगे भी रहना चाहिए।
नहीं, लेकिन जब इन्वेस्टर मीट में इतने सारे उद्योगपति आए, अडानी यहाँ आया, अंबानी यहाँ आ रहा है, घोषणाएँ उन्होंने कर दी है, तो पहाड़ खरीदने के लिए तो उनके लिए कानून बदलना पड़ेगा ना।
हाँ, मैं ये कहना चाहता हूँ, इस सरकार को, चाहे केंद्र सरकार हो चाहे राज्य सरकार हो, विदेशी पूंजी निवेशकों को यहाँ पर नहीं बुलाना चाहिए। एक, अगर बुलाना है तो गढ़वाल मंडल और कुमाऊं मंडल या देहरादून का या हरिद्वार का या उधम सिंह नगर का जो पूंजीपति आदमी है, जिनकी फैक्ट्रियाँ हैं, उद्योग धंधे बाहर देश में लगे हुए हैं, उनको यहाँ बुलाइए ना, वो टिक पाएंगे यहाँ। ये बाहर के लोग तो इसलिए आ रहे हैं कि उनको यहाँ की सुविधा मिले, सुविधा लेकर वो चले जाएंगे। सेलाकुई में यही हुआ, हरिद्वार में यही हुआ और उधम सिंह नगर में यही हुआ। लोगों ने सरकार से सब्सिडी ली, अनुदान लिया और उस अनुदान को लेकर के वे चल दिए। आज ताले लगे हुए हैं। और उसी प्रकार से अगर गढ़वाल और कुमाऊं मंडल के पर्वतीय क्षेत्र में बाहर का पूंजीपति आएगा तो वो इसलिए बोल रहा है कि हम सरकार से कुछ लेंगे और फिर वही चले जाएंगे।
लेकिन कहीं किस परिस्थिति में हम हैं? भगवान श्री राम ने ये क्षेत्र ऋषियों को तपस्या के लिए दिया। अंग्रेज भारत में आए, लेकिन उन्होंने पूरे भारत को गुलाम किया, इसे छोड़ दिया। मुगल आए इतने लंबे समय तक उन्होंने इस क्षेत्र को छोड़ दिया। और आज अडानी अंबानी को आप आने देंगे, ये तो सतयुग से लेकर आज तक बेचारों अंग्रेजों ने भी लिहाज रखा इसकी देवभूमि है। और आप अगर congress मौन रहेगी तो आ तो गए, जो कभी नहीं हुआ अब अब हो जाएगा।
हम तो इसका विरोध कर रहे हैं और हमारे उत्तराखंड के जो पूंजीपति हैं उनको ही यहाँ पर सुविधाएं मिलनी चाहिए। और अगर खाएगा भी वो तो कम से कम उत्तराखंड का है, उत्तराखंड का पैसा उत्तराखंड में तो रहेगा। ये बाहर के लोग भाग जाएंगे और फिर हम ऐसे के ऐसे रह जाएंगे।
पर्यटन विकास मंत्री के रूप में जब आप बुनियादी चीजें सृजित कर रहे थे और जब आपकी सोच थी कि आप उत्तराखंड को कैसा उत्तराखंड हो, क्या लगता है कि जो चीजें आपने उस समय सोची थी या उन नीतियों में करवाई होंगी उस मंत्रालय में जिसको फिर भविष्य का उत्तराखंड बना, आज उत्तराखंड वहां है आपकी सोच का?
मेरा उत्तराखंड कैसा हो। मेरा जन्म इसी उत्तराखंड में हुआ, यहीं पर मैं पला पोसा, यहीं पर मैंने शिक्षा ली। तो मैंने सोचा था कि हमारा उत्तराखंड का पानी कितना अच्छा है, उस पानी का सदुपयोग करें। हमारे उत्तराखंड में चाय के बाग लग सकते हैं, हमारे उत्तराखंड में जड़ी बूटियाँ अच्छे प्रकार से पैदा की जा सकती है। जड़ी बूटी पर आधारित उद्योग, चाय पर आधारित उद्योग, यहाँ पर भेड़ पालन बहुत अच्छी प्रकार से हो सकता है, मौन पालन बहुत अच्छी प्रकार से हो सकता है। यहाँ पर का पानी हम बिसलरी के रूप में से, गंगा जल के रूप में से अगर बेचना चाहें तो बेच सकते हैं। और इस पानी का सदुपयोग जो कि अपार मात्रा में इस उत्तराखंड में भागीरथी भी है, अलकनंदा भी है, राम गंगा भी है और शारदा नदी भी है, अर्थात यमुना नदी भी है। इस नदी पर छोटे-छोटे जो है जल विद्युत परियोजनाएँ बनाई जाए, रन ऑफ द रिवर, नदी के साथ बहते बहते साथ में छोटे-छोटे जल विद्युत परियोजनाएँ अगर बनाई जाएंगी तो विद्युत बिजली का उत्पादन होगा और उससे आय भी होगी और उस आय से हमारा विकास भी होगा। हमें और इंडस्ट्री की ज़रूरत नहीं है। अगर लघु जल विद्युत परियोजना हम बनाएंगे तो उससे हमको इनकम होगी, जड़ी बूटी से हम इनकम प्राप्त करेंगे, यहाँ की भेड़ पालन ऊन से हम लाभ मिलेगा, ऊन पर आधारित हम ऊनी वस्त्र बनाएंगे, शॉल बनाएंगे, पश्मीना बनाएंगे तो उससे भी हमको लाभ होगा। दवाई जो जड़ी बूटी हैं उस पर आधारित उद्योग, जैसे हमने कहा टनकपुर में उद्योग धंधा लगना चाहिए जड़ी बूटी का, फिर आपका जो हल्द्वानी में लगना चाहिए, फिर कोटद्वार में लगना चाहिए, ऋषिकेश में लगना चाहिए, इधर विकास नगर में लगना, चारों तरफ की ये जड़ी बूटी इकट्ठी हो जाएगी, उस पर आधारित उद्योग लगे और वो दवाई फिर हम जो है सारे राष्ट्र को दें। इस प्रकार की बातें होनी चाहिए थी। और हम तो कहते हैं सरकार कुछ भी न करे, केवल जो है बोतलों में गंगा जल को ही अगर हम बेचते तो कितना लाभ होता, कितना अपार पानी है हमारे पास।
फिकवा, फिकवाल भी तो देश भर में बेच के अपना जीवन व्यतीत करते थे।
मगर जी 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 फिर देखिए हमने कहा यहाँ पर उद्यान लगने चाहिए, ऐसे उद्यान लगें जो कि विपरीत स्थिति में भी उन पर असर न पड़े। अर्थात जो नाशपाती बागेश्वर में होता है उस पर आधारित उद्योग, मैंने तो कहा था सरकार को कि इस पर आधारित उद्योग जो है, शराब का कारखाना लगाया ना, इतना आ, क्या कहते हैं नाशपाती होता है बागेश्वर में, माल्टा आपका चमोली में और रुद्रप्रयाग में बहुत माल्टा होता है, कहीं पर संतरे होते हैं और और नहीं तो बुरांस कितना अच्छा होता है, बुरांस का जूस कितना महँगा होता है और कितना शरीर के लिए स्वस्थ होता है। हम जंगलों से बुरांस को ला करके और उसी पे आधारित उद्योग लगा दें तो हमारी इनकम बढ़ सकती है। तो प्रकृति ने जो हमको दिया उस पर आधारित उद्योग हम लगाएँ, पशुपालन को सुव्यवस्थित करें, भेड़ पालन को हम महत्व दें, हम यहाँ पर व्यावसायिक खेती करें। लोग कहते हैं ना कि बंदर हैं तो बंदर से हमारा खेती का नुकसान हो रहा। मैं ये कह रहा हूँ जहाँ जहाँ पर चाय हो सकती चाय की खेती करें, बंदर कुछ नहीं, जंगली जानवर नुकसान नहीं करेगा। तो ऐसी ऐसी पैदावार हमको करनी चाहिए जिससे जब बंदरों से भी नुकसान हो, जंगली जानवर से नुकसान न हो। इस प्रकार की खेती बाड़ी हम करेंगे तो ये हमारा उत्तराखंड तो सरसब्ज बनेगा। हमको तो उत्तराखंड में किसी दवाई की ज़रूरत नहीं है। अमृत के समान हमारे पास स्वच्छ जल है और जो हवा, जो वायु आपके गाज़ियाबाद में नहीं मिलती है, जो आपके दिल्ली में नहीं मिलती है, सहारनपुर में नहीं मिलती है, वो वायु निःशुल्क वायु कितनी सुंदर है। हमारे तो पानी और वायु ये दो चीज़ें हैं जो हमारे शरीर को चुस्त दुरुस्त रखती है। तो प्रकृति ने तो हमको सब कुछ दिया है, मगर सरकार की ओर से ठोस कदम नहीं हो सके। आपने बोला था कि पर्वतीय विकास मंत्री थे, तब मैंने प्रत्येक विधानसभा में 19 विधानसभाएँ थी, प्रत्येक विधानसभा में मैंने पाँच इंटर कॉलेज दिए थे, पाँच हाई स्कूल दिए थे, पाँच आयुर्वेदिक अस्पताल दिए थे और पाँच झूला पुल दिए थे।
जी।
पचास किलो मैंने सड़कों का निर्माण के लिए पैसा दिया प्रत्येक विधानसभा में और 20 किलोमीटर डामरीकरण का पैसा दिया था। अर्थात हमने कहा प्रत्येक विधानसभा का विकास होना चाहिए। पहले ऐसा नहीं होता था। मैंने कहा जितनी विधानसभाएँ हैं, उन्नीस विधानसभा हैं, उन्नीस विधानसभा में मिलना चाहिए। तब मैं नेता प्रतिपक्ष बना। स्वर्गीय नारायण दत्त तिवारी जी हमारे मुख्यमंत्री थे।
जी।
मैंने मुख्यमंत्री आवास का कूच किया, मैंने बैरिकेड को पास करके आगे बढ़ा, पुलिस वालों ने मुझे झूला झुलाते हुए अरेस्ट कर दिया और नारायण दत्त तिवारी दिल्ली में थे। उनको सूचना मिली कि उन्होंने नेता प्रतिपक्ष MATBAR SINGH KANDARI को अरेस्ट कर दिया गया। उनका फ़ोन आया, उन्होंने कहा मैं आ रहा हूँ छः बजे और आपके साथ बैठूंगा। और तब जाके मैंने सचिवालय में चीफ सेक्रेटरी, मुख्यमंत्री और सचिव वगैरह सब इकट्ठे हुए, दो बजे रात तक चले। और मैंने तब क्या कहा था, तब हमारी पहले तो पर्वतीय विकास समय में उन्नीस विधानसभाएं थी और एन डी तिवारी की सरकार में सत्तर विधानसभाएँ हो गई। मैंने कहा मुख्यमंत्री जी, ये सदन, ये विधानसभा विधायकों की है, बजट विधायक पास करते हैं, आप विधायकों को काम दीजिए। उन्होंने कहा क्या चाहते हैं आप? मैंने कहा पाँच इंटर कॉलेज चाहता हूँ प्रत्येक विधानसभा में, सत्तर विधानसभा में पाँच इंटर कॉलेज, पाँच हाई स्कूल चाहता हूँ, अस्पताल चाहता हूँ, जहाँ पर महाविद्यालय महाविद्यालय चाहता हूँ, और जहाँ पर झूला पुल की आवश्यकता झूला पुल चाहता हूँ, जहाँ पर पॉलिटेक्निक और आईटीआई की ज़रूरत है वहाँ पर आप इनको दीजिए। दो बजे रात तक बैठक चली। मैं नमन करता हूँ उस महान शख्स को, और उस महान शख्स ने हमारी बात मानी, मेरी बात मानी। मेरे साथ BJP के विधायक थे और उन्होंने स्वीकृति दी, मगर उन्होंने कहा कि मैं तीन इंटर कॉलेज प्रत्येक विधानसभा में दूंगा, दो हाई ने दो इंटर कॉलेज प्रत्येक विधानसभा में दूंगा और तीन हाई स्कूल प्रत्येक विधानसभा में दूंगा। जहां पर झूला पुल की आवश्यकता होगी झूला पुल दूंगा, जहां पर महाविद्यालय की कमी है वहां पर महाविद्यालय दूंगा, जहां पर आईटीआई पॉलिटेक्निक नहीं होगा वहां आईटीआई पॉलिटेक्निक खोलूंगा। नारायण तिवारी जी ने वो हमारी मांग को पूरा किया।
ये तो तिवारी जी वाली आपने बात बता दी और निश्चित तौर पर आपने सबके हिसाब से काम किया, लेकिन जब आप नेता प्रतिपक्ष थे तो तिवारी जी तो के अलावा वो सीएम थे, लेकिन पीएम भी आप और पीएम अगल बगल बैठे थे रैली में, अटल बिहारी वाजपेयी जी, उनसे भी आपकी बात हुई होगी। उन, उनका दर्शन क्या था उत्तराखंड के प्रति? क्या उस लीग पे BJP आज चल रही है जो अटल जी सोचते थे?
हम्म। अटल जी तो पुण्य आत्मा, ऐसा व्यक्ति न तो हुआ था और शायद ही कभी हो पाएगा। ऐसा शख्स, ऐसा देवतुल्य इंसान जिनमें सादगी था, सरलता थी, सहजता थी। मैं नेता प्रतिपक्ष रूप में अटल बिहारी वाजपेयी को मिला तो अटल बिहारी वाजपेयी जी अपनी कुर्सी से उठे और सोफा सेट में आए, मुझे बैठाने के बैठिए। तो अटल बिहारी वाजपेयी ने तो कुछ बोला ही नहीं, मगर उन्होंने एक इतिहास कायम किया। अटल खाद्यान्न योजना उनकी है, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना उनकी है। उन्होंने जो है जनता के हित के लिए काम किए। अमर शहीदों को, जो शहीद होते हैं सीमा पर, उनकी उनका शरीर उन घाटियों में न जाने कब सड़ता होगा, कैसा रहता होगा।
जी जी जी।
अटल बिहारी वाजपेयी ने कहा, इन वीर सपूतों ने भारत माँ की सुरक्षा के लिए अपने प्राणों की आहुति दी, राष्ट्र सम्मान के साथ इनका शरीर इनके घर तक पहुंचाया जाए और दाह संस्कार राष्ट्रीय सम्मान के साथ किया जाए।
तो अटल जी के जो आदर्श हैं, क्या आज की BJP उन आदर्शों पे है?
<laughs>
वैसी पवित्र है जैसे अटल जी के ज़माने में थी?
आजकल तो ये है कि अच्छे दिन लाएँगे, स्वच्छ भारत बनाएँगे, स्वच्छ गंगा बनाएँगे, दो करोड़ लोगों को रोज़गार देंगे, मेक इन इंडिया का नारा दे दिया गया, बोला कि हमारा छत्तीस छप्पन इंच सीना है और एक सर अगर यहाँ से जाएगा तो दस सर लाएँगे, अर्थात केवल बोला गया, किया कुछ नहीं गया। दो करोड़ लोगों को, बेरोजगार लोगों को रोज़गार देंगे, कहाँ है वो रोज़गार? केवल शब्दों में है।
जिसको समझा जाता है चुनावी आधार पर, जब किसी को प्रचार समिति का प्रमुख बनाया जाता है, ये मान लिया जाता है कि उस दल का उस राज्य में, उस क्षेत्र में फेस ऑफ उस दल, वो दल हो गया। तो कहीं आज जो आज आप अध्यक्ष बने हैं, तो चुनावी लिहाज से, जनता को मोहने के लिहाज से आप फेस ऑफ congress हो गए, उत्तराखंड congress. क्या इशारा है, क्या समझूं मैं? जितना आपका कार्यकाल रहा है, अनुभव रहा है, जहाँ जितनी विधानसभाएँ आप जीते हैं, 2019 नज़दीक है, टिहरी की ओर जा रहे हैं आप, पौड़ी विधानसभा लोकसभा की ओर जा रहे हैं या कुछ और?
मेरा ये कहना है, ये तो मैं आपके मुख से सुन रहा हूँ, मुझे अध्यक्ष बनाया गया शायद चुनाव प्रचार प्रसार समिति का।
जी।
मैं तो पार्टी का सिपाही हूँ, जहाँ मैं रहता हूँ दिल से काम करता हूँ और पार्टी के मजबूत करने के लिए जितना प्रयास मेरे से होगा वह प्रयास मैं करूँगा।
क्योंकि पौड़ी लोकसभा हो चाहे टिहरी लोकसभा हो, दोनों क्षेत्रों के आप अलग-अलग समय में विधायक रहे हैं, तो दोनों ही हैं, आपका कदम किस ओर होगा?
नहीं, मेरा तो ये है, मैं तो संपूर्ण उत्तराखंड में congress को मजबूत करने के लिए काम करूँगा, संपूर्ण उत्तराखंड में।
क्या लगता है आपको वर्तमान समय में, क्योंकि ये जनता का जवाब होगा, जो आप 15 लाख का इश्यू था कि खाते में आएँगे, जो तेल की महंगाई है, जो जितने वायदे सपने थे, जो लोगों के नौक-, नौकरी का विषय था, ये आक्रोश क्या नगर पालिकाओं में निकलेगा या नगर पालिकाओं में फिर वो निजी इश्यू होंगे, मोहल्ले का कौन है भाईबंद, क्या कहीं लोग अपना गुस्से का इजहार कर देंगे हाँ भाई?
हम्म, आपने बहुत अच्छा प्रश्न पूछा। भारत की जनता के साथ साथ उत्तराखंड की जनता बहुत हताश निराश है। हमारे देश के प्रधानमंत्री जी ने बहुत कुछ बोला, स्मार्ट सिटी की बात की, स्वच्छ गंगा की बात की, दो करोड़ लोगों को बेरोजगार युवकों को रोजगार देने की बात की थी, मेक इन इंडिया की बात की थी, किसानों की आय दुगनी होगी इसकी बात की थी।
तो आज जो है कुछ दिखाई नहीं देता है। इसलिए भारत की जनता के साथ साथ उत्तराखंड की जनता ये महसूस कर चुकी है कि वर्तमान केंद्र सरकार जो बोलते डबल इंजन, उन्होंने कहा डबल इंजन दो, अर्थात दो सरकारें दीजिए, एक इंजन भारत सरकार हो गया, दूसरा इंजन जो है उत्तराखंड सरकार हो गया। दोनों सरकारें हैं इस वक्त, मगर दोनों सरकार जो है उत्तराखंड की जनता के हित के लिए एक भी काम ठीक नहीं कर रही है। आज उत्तराखंड में भ्रष्टाचार चरम सीमा पर है, रोज़गार हमको कहीं नहीं मिल रहा है, विकास कार्य ठप हो रखे हैं, कानून व्यवस्था चौपट हो गए हैं और जगह जगह में कभी हत्याएं होती हैं, कभी बलात्कार होते हैं, कानून व्यवस्था चरमरा गई है। अर्थात लोग कह रहे हैं कि इससे बढ़िया तो congress ही ठीक थी।
आपने congress ही ठीक थी। चलिए, आपके नेतृत्व में क्या रिजल्ट होता है हम इंतजार करते हैं। आपको बहुत शुभकामनाएं कि आपके नेतृत्व में जो है आप सफल हों।
धन्यवाद।
आज हमारे साथ थे MATBAR SINGH KANDARI जी, फिर हाजिर होंगे। फिलहाल हमें दीजिए नमस्कार।